फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम बीए फर्स्ट ईयर के सेकेंड सेमेस्टर के फर्स्ट पेपर की फर्स्ट पोएम यानी sonnet let me not to the marriage of true minds के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस की स्टडी करेंगे, जिसको विलियम शेक्सपियर ने लिखा है। फ्रेंड्स, अदर वीडियोस के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं और आप चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लें। फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the theme of the Shakespearean sonnet? William Shakespearean sonnet की थीम क्या है, यानी विलियम शेक्सपियर ने जितने भी सोनेट लिखे हैं उनका विषय क्या है? अ सेंसुअल लव यानी जिस्मानी मोहब्बत, सेलेस्टियल लव यानी आसमानी मोहब्बत, सी प्लेटोनिक लव यानी सच्ची मोहब्बत जिसे हम आदर्शवादी या अफलातूनी मोहब्बत भी कह सकते हैं, डी पोएट्स लाइफ पोएट की ज़िंदगी। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर की जो सोनेट की थीम होती है वो अक्सर सच्चे प्यार पर आधारित होती है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट है, with which object does Shakespeare compare the true love? William Shakespeare ने सच्चे प्यार की तुलना किस चीज़ से की है? ए एन एवर फिक्स्ड मार्क, एक अटल बिंदु, बी अ वर्निंग बार्क, भड़कने वाली नाव, सी अ टेम्पेस्ट, तो समंदर का तूफान, डी नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने सच्चे प्यार की तुलना एन एवर फिक्स्ड मार्क से की है। नेक्स्ट है, who says that love's not time's fool? कौन कहता है वक्त प्यार को बेवकूफ़ नहीं बना सकता? A Milton, B Dryden, C Pope, D Shakespeare. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर कहते हैं कि वक्त प्यार को बेवकूफ़ नहीं बना सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the true love to a wandering bark? एक भटकती नाव के लिए सच्चा प्यार क्या है? आ द पोल स्टार, एक ध्रुव तारा, बी द फुल मून, पूरा चांद, सी द राइजिंग सन, उगता सूरज, डी द ब्लोसम्ड फ्लावर, खिलते फूल। तो यहाँ पर ऑप्शन एक करेक्ट है, क्योंकि सच्चा प्यार एक भटकती नाव के लिए ध्रुव तारा की तरह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the total number of sonnets written by Shakespeare? Shakespeare के द्वारा लिखे गए सारे सोनेट की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने एक सौ चौवन सोनेट लिखे हैं। नेक्स्ट है, the total number of sonnets addressed to a dark lady by Shakespeare. Shakespeare द्वारा डार्क लेडी को संबोधित किए हुए सोनेट की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने डार्क लेडी को छब्बीस सोनेट एड्रेस्ड किए हैं। नेक्स्ट वन है, what is the total number of sonnets addressed by Shakespeare to Mister W H? Mister W H को संबोधित किए हुए शेक्सपियर की सोनेट की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर ऑप्शन एक करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने मिस्टर डब्ल्यू एच को एक सौ छब्बीस सोनेट संबोधित किए हैं।
नेक्स्ट है how many quatrains does the Shakespearean sonnet have? Shakespearean sonnet के अंदर कितने क्वाट्रेन होते हैं, यानी कितनी रुबाई या चौपाई होती हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर के हर एक सोनेट के अंदर तीन क्वाट्रेन्स होते हैं। नेक्स्ट है the Shakespearean sonnet is rounded off with a. Shakespearean sonnet को ख़त्म किया जाता है A quatrain, B couplet, C tercet, D sestet. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर के सोनेट को एक दोहे के साथ ख़त्म किया जाता है। नेक्स्ट है after which quatrain does the caesura come in the Shakespearean sonnet. Shakespeare के सोनेट के अंदर किस क्वाट्रेन यानी चौपाई के बाद विराम आ जाता है? A first, C second, B third, D none of these, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर के सोनेट के अंदर सेकेंड क्वाट्रेन के बाद सिजोरा यानी विराम आ जाता है। नेक्स्ट है which among the following is the poem written by Shakespeare. निम्नलिखित में से कौन सी पोएम विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है, क्योंकि Venus and Adonis William Shakespeare के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है who wrote the poem Lucrece. Lucrece poem किसने लिखी? A Milton, B Shakespeare, C John Donne, D Thomas Gray. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है, क्योंकि लुक्रेसी पोएम विलियम शेक्सपियर ने लिखी है। नेक्स्ट है which figure of speech is used in this in the following line. It is a star to every wandering bark. ये यानी प्यार भटकी हुई राह को यानी हर एक भटकी हुई नाव को रास्ता दिखाता है। A simile, B oxymoron, C metaphor, D hyperbole. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि इस लाइन के अंदर मेटाफोर का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट है which figure of speech is used in the following line. इस लाइन के अंदर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज़ किया गया है? Love's not time's fool. A personification, B apostrophe, C alliteration, D hyperbole. तो यहाँ पर ऑप्शन आ करेक्ट है, क्योंकि इस लाइन के अंदर पर्सोनिफिकेशन का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट है when was Shakespeare born. Shakespeare का जन्म कब हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शन आ तेईस अप्रैल सोलह सौ सोलह, यहाँ पर ऑप्शन बी तेईस अप्रैल पंद्रह सौ चौंसठ। तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर का जन्म तेईस अप्रैल पंद्रह सौ चौंसठ में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है where was Shakespeare born. Shakespeare का जन्म कहाँ हुआ था? A Oxford, B London on Thames, C Stratford upon Avon, D Rome. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर का जन्म स्ट्रैटफोर्ड अपॉन अवॉन में हुआ था। नेक्स्ट है what is the name of Shakespeare's wife. William Shakespeare की बीवी का नाम क्या है? A dark lady, B Virginia, C Venus, D Anne Hathaway. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर की बीवी का नाम एन हथावे था। नेक्स्ट है name of the theatre associated with the name of Shakespeare. Shakespeare के नाम से जुड़े हुए थिएटर का नाम है A Lucrece, B Atlas, C Globe, D Gemini. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर के नाम से जुड़ा हुआ ग्लोब है।
नेक्स्ट है to which age did Shakespeare belong? William Shakespeare किस एज से ताल्लुक़ रखते हैं? A Victorian age, B Elizabethan age, C age of Chaucer, D Augustan age. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर एलिजाबेथन एज से ताल्लुक़ रखते हैं। नेक्स्ट है who wrote Venus and Adonis? Venus and Adonis किसने लिखी? आ मिल्टन, बी शेक्सपियर। तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि Venus and Adonis William Shakespeare ने लिखी है। नेक्स्ट है what is the name of Shakespeare father? William Shakespeare के पिता का नाम क्या था? A John Shakespeare, B Thomas Shakespeare, C Saint Shakespeare, D Robert Shakespeare. तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर के पिता का नाम जॉन शेक्सपियर था। नेक्स्ट है Shakespeare was born in, Shakespeare का जन्म हुआ। तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर का जन्म इंग्लैंड में हुआ था। नेक्स्ट है as a poet Shakespeare is famous for writing. एक पोएट के तौर पर शेक्सपियर लिखने में मशहूर हुए। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर सोनेट को लिखने के लिए सबसे ज़्यादा मशहूर हो गए थे। नेक्स्ट है what is the pattern of Shakespeare sonnets? Shakespeare sonnet के पैटर्न क्या है? A Italian pattern, B French pattern, C English pattern, D none of these. इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर का पैटर्न इंग्लिश पैटर्न है। नेक्स्ट है what is the structure of Shakespeare sonnet? William Shakespeare के सोनेट के स्ट्रक्चर क्या है? A two stanzas of seven lines each, दो सात सात लाइन के stanza. B two stanzas of eight lines and six lines, दो स्टेंजा एक आठ लाइन का और एक छः लाइन का। C three stanzas of four lines each, तीन स्टेंजा चार चार लाइन के। डी नन ऑफ दिस. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर के हर एक सोनेट के अंदर तीन स्टेंजा होते हैं चार चार लाइन्स के। नेक्स्ट है with how many lines Shakespeare concludes his sonnets? William Shakespeare अपने सोनेट को कितनी लाइन के साथ ख़त्म करते हैं? Option A two, B four, C six, D eight. तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर हर एक सोनेट को दोहे के साथ ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट है a Shakespearean sonnet ends with, Shakespeare का सोनेट ख़त्म होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर का सोनेट एक कपलेट के साथ ख़त्म होता है यानी दोहे के साथ ख़त्म होता है। नेक्स्ट है a Shakespearean sonnet has, Shakespeare sonnet की होती हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर के हर एक सोनेट की चौदह लाइंस होती हैं। नेक्स्ट है what is the major theme of Shakespeare sonnets? William Shakespeare के सोनेट की प्रमुख विषय क्या होता है यानी कि मेजर थीम क्या होती है? A religion, B sex, C love, D death. यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर के सोनेट की मेजर थीम लव होती है। नेक्स्ट है what is the gist of Shakespeare's let me not to the marriage of two minds? William Shakespeare के sonnet let me not to the marriage of two minds का सार क्या है? A love is an impediment, love एक वादा है। B love is tempest, love एक तूफान है। सी लव इज टाइमलेस, प्यार हमेशा के लिए है। D love is times full, वक्त टाइम को बेवकूफ़ बनाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है, सॉरी सी करेक्ट है, क्योंकि प्यार हमेशा के लिए होता है जिसकी कोई समय सीमा नहीं होती है। नेक्स्ट है what is the serial number of sonnet let me not to the marriage of two minds. Let me not to the marriage of two minds William Shakespeare के एक सौ चौवन sonnet में से कौन से नंबर का sonnet है? तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है, क्योंकि क्योंकि ये एक सौ सोलहवां नंबर का sonnet है। नेक्स्ट है the sonnet let me not to the marriage of two minds observes. ये sonnet ऑब्जर्व करता है यानी मुशाहिदा करता है या अवलोकन करता है। A the English pattern, B the Italian pattern, C the modern pattern, D none of the above. ऊपर दिए में से कोई नहीं। तो ये sonnet द इंग्लिश पैटर्न को ऑब्जर्व करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट है which of the following is a Shakespearean sonnet. निम्नलिखित में से कौन सा sonnet शेक्सपियर का है? A on his blindness, B let me not to the marriage of two minds. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि let me not to the marriage of two minds William Shakespeare का sonnet है। नेक्स्ट है Shakespeare dedicated his sonnets to. Shakespeare ने अपना sonnet डेडिकेट किया था। A Queen Elizabeth, C Duke Monmouth, B Earl of Pembroke, D Earl of Southampton. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि शेक्सपियर ने sonnet अर्ल ऑफ साउथहैम्पटन को डेडिकेट किया था। नेक्स्ट है Shakespeare compares true love to. Shakespeare सच्चे प्यार की तुलना करते हैं। A morning star, C north pole, B north star, D evening star. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि शेक्सपियर सच्चे प्यार की तुलना नॉर्थ स्टार से करते हैं। नेक्स्ट है who is called the bard of Avon. Bard of Avon किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर को बार्ड ऑफ अवोन कहा जाता है। नेक्स्ट है in which school did Shakespeare got his early education. William Shakespeare ने अपनी शुरुआती एजुकेशन कहाँ से हासिल की? तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है कि विलियम शेक्सपियर ने अपनी शुरुआती एजुकेशन ग्रामर स्कूल से हासिल की थी। नेक्स्ट है names of Shakespeare's children. Shakespeare के बच्चों का नाम क्या था? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर के तीन बच्चे थे और उनका नाम था Susanna, Judith and Hamlet. Next है how many plays were written by Shakespeare. William Shakespeare के द्वारा कितने sonnet लिखे गए हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने सैंतीस sonnet लिखे हैं। नेक्स्ट है which house was purchased by Shakespeare in Stratford in fifteen and ninety seven. उन्नीस सौ सत्तानवे में शेक्सपियर के द्वारा कौन सा घर खरीदा गया था? A old place, B new place, C old mansion, D new mansion. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर के द्वारा न्यू प्लेस घर खरीदा गया था। नेक्स्ट है which figure of speech is used in the phrase love's not time's fool.
लव्स नो टाइम्स फूल के अंदर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज़ किया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि इस, इस, इस फ्रेज के अंदर personification figure of speech use किया गया है। नेक्स्ट वन है, what is the sequence number of the sonnet beginning with the words let me not. Let me not शब्द से शुरू होने वाले sonnet की अनुक्रम, अनुक्रम संख्या क्या है? तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही है क्योंकि इस sonnet की संख्या 116 है। नेक्स्ट है, which figure of speech is used by Shakespeare in the line it is an ever fixed mark. इस लाइन के अंदर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज़ किया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि इस लाइन के अंदर मेटाफोर का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट है, what rhyming pattern is used by Shakespeare in his sonnets. William Shakespeare ने अपने सोनेट्स के अंदर कौन सा राइमिंग पैटर्न यूज़ किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने अपने सोनेट्स के अंदर A B A B C D C D E F E F G G rhyming pattern follow किया है। नेक्स्ट है, what was the name of Shakespeare's mother. Shakespeare की माँ का नाम क्या था? तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर की माँ का नाम मेरी आर्डन था। नेक्स्ट है, which language was learned by Shakespeare in grammar school. Grammar school के अंदर शेक्सपियर के द्वारा कौन सी भाषा सीखी गई? तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने ग्रामर स्कूल में लैटिन भाषा सीखी थी। नेक्स्ट है, who said about Shakespeare that he had small Latin and less Greek. किसने शेक्सपियर के बारे में कहा था कि उसके पास small Latin and less Greek है? ऑप्शन है A doctor Johnson, B Carlyle, C Addison, D Ben Jonson. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर के बारे में बेन जॉनसन ने कहा था कि वे उनके पास small Latin and less Greek है। नेक्स्ट है, in which year did Shakespeare leave his village for London. कौन से साल विलियम शेक्सपियर ने लंदन के लिए अपने गांव को छोड़ दिया था? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है कि विलियम शेक्सपियर ने 1585 में लंदन के लिए अपने गांव को छोड़ दिया था। नेक्स्ट है, what was the cause of Shakespeare's leaving his village. Shakespeare को अपने गांव छोड़ने की वजह क्या थी? A domestic problem, B social problem, C personal illness, D financial problem. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर को उस समय फाइनेंशियल प्रॉब्लम थी। नेक्स्ट वन है, Shakespeare started working in London theatre at the age of. William Shakespeare ने किस उम्र में लंदन के थिएटर में काम करना शुरू कर दिया था? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है कि विलियम शेक्सपियर ने लंदन के थिएटर के अंदर 24 साल की उम्र में काम करना शुरू कर दिया था। नेक्स्ट है, Shakespeare left London and reach Stratford in the year. Shakespeare ने लंदन को छोड़ दिया और स्ट्रैटफोर्ड में चले गए, यानी किस साल में चले गए? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है कि विलियम शेक्सपियर लंदन से स्ट्रेटफोर्ड 1609 में चले गए थे। नेक्स्ट है when did Shakespeare die Shakespeare की मृत्यु कब हुई? तो यहाँ पर ऑप्शन एक करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर की मृत्यु 23 अप्रैल 1616 में हुई थी। नेक्स्ट है Shakespeare served as an apprentice to a Shakespeare ने एक चेले के रूप में काम किया था, यानी शेक्सपियर ने किसके चेले के रूप में काम किया था? A doctor, B lawyer, C professor, D surgeon. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने वकील के चेले के रूप में काम किया था। नेक्स्ट वन है in theatre Shakespeare began to work. William Shakespeare ने थिएटर के अंदर काम करना शुरू किया था। A actor, B director, C singer, D producer. तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है कि विलियम शेक्सपियर ने थिएटर के अंदर एक एक्टर के रूप में काम करना शुरू किया था। नेक्स्ट है according to Shakespeare what kind of love is not love. William Shakespeare के अनुसार कौन सा प्यार प्यार नहीं है? अ ब्यूटी बेस्ड लव, प्यार पर खूबसूरती पर आधारित प्यार। बी डोरी सीकिंग लव, दहेज मांगने पर आधारित प्यार। सी अल्टरेबल लव, बदलने वाला प्यार। डी ऑल ऑफ देम, इनमें से सब। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर के अनुसार वे प्यार प्यार नहीं है जो बदल जाता है। नेक्स्ट वन है the main quality of true love is that. सच्चे प्यार की मेन खासियत है। A it alters with alteration, ये बदलने के साथ बदल जाता है। B it is always steady and firm, ये हमेशा मजबूत रहता है। C it is affected by time, ये वक्त से प्रभावित हो जाता है। डी नन ऑफ देम, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है, it is always steady and firm, ये हमेशा ताकतवर और मजबूत बना रहता है। नेक्स्ट है a fourteen line rhyme poem is called. चौदह पंक्तियों की राइमिंग पोएम कहलाती है, कही जाती है। A lyric, B elegy, C sonnet, D ode. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि चौदह लाइन की पंक्तियों को हम सोनेट कहते हैं। नेक्स्ट है which animal was Shakespeare accused of stealing. William Shakespeare पर किस जानवर की चोरी करने का आरोप लगा था? A horse, B donkey, C deer, D dog. यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि विलियम शेक्सपियर के ऊपर हिरन चुराने का आरोप लगा था। नेक्स्ट वन है what is the main theme of his poem let me know to the marriage of two minds. Let me know to the marriage of two minds poem की यानी सोनेट की मेन थीम क्या है? A the physical love, B the temporary love, C the constancy of love, D none of the above, ऊपर में से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि इस पोएम की यानी सोनेट की थीम जो है वो स्थिरता प्यार है, यानी कि लगातार प्यार, बंद रहने वाला प्यार, यानी कि प्यार के अंदर निरंतरता। नेक्स्ट है let me know to the marriage of two mind is A an allegory, B an epic, C a sonnet, D a metaphysical poem. यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, क्योंकि ये एक सोनेट है।
नेक्स्ट है let me no to the marriage of true mind admit what. ये क, ये sonnet क्या चीज़ कबूल करता है? A obstacles, B impediments, C doubts, D infidelity. Infidelity का मतलब होता है बेवफाई। तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि let me no to the marriage of two minds वादाओं को कबूल करता है। नेक्स्ट वन है which is the most famous sonnet of William Shakespeare. William Shakespeare का सबसे ज़्यादा मशहूर sonnet कौन सा है? A let me no to the marriage of two minds, B shall I compare thee, C when my love soars, D when in disgrace. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि विलियम शेक्सपियर का sonnet, sonnet नंबर 18 सबसे ज़्यादा मशहूर sonnet है। ये जितने भी, जितने भी ऑप्शन हैं ये सारे विलियम शेक्सपियर के sonnet ही हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा मशहूर sonnet है वो है शेल I compare थी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल ifti_sir को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.